का सवाल एक हर साल पूछा जाता है, सीधा सीधा पांच मार्क्स का सवाल हर साल पूछा ही जाता है आपको। OH क्या है, ऑल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। अपने को क्या है, जहां आप यूज करोगे वहां मुझे पानी निकालना है, मतलब पढ़नी है, समझनी है, बताना है कि हमने पढ़ाया नहीं। और सिर्फ देखने से देखो काम नहीं चलने वाला, देखने के साथ साथ आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। कार्बन एंड कंपाउंड से हर साल आठ से दस मार्क्स का सवाल आपसे पूछा ही जाता है और इस वीडियो में आपके वो आठ से दस मार्क्स फिक्स होने वाले हैं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। और सिर्फ देखने से देखो काम नहीं चलने वाला, देखने के साथ साथ आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, ये सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ है। अब देखेंगे अगर हम प्रीवियस ईयर एनालिसिस करें दोस्त, तो आपके जो कार्बन कंपाउंड के सेक्शन है वो दो पार्ट में बेसिकली डिवाइड हो जाता है। एक तो सीधा सीधा पांच मार्क्स का सवाल हर साल पूछा ही जाता है, आपको भी एनालिसिस भी दिखाऊंगा और इस वीडियो में प्रीवाईक्यूज भी करवाने वाला हूं मैं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो आपको दस मार्क्स चाहिए, पाँच से दस मार्क्स चाहिए जो गारंटीड मार्क्स है, तो आपको पूरी अच्छे तरीके से स्टेप समझने पड़ेंगे और प्रैक्टिस अच्छे तरीके से करनी पड़ेगी। अब देखिए अगर आप कार्बन कंपाउंड के पाँच नंबर के सवाल की बात करूं तो पाँच नंबर का सवाल एक हर साल पूछा जाता है, जो कि ऑप्शन में भी मिलेगा आपको, लेकिन ऑप्शन में भी कार्बन का ही क्वेश्चन रहेगा। तो जो सेक्टर हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में वो पांच नंबर में गारंटीड आने वाला, ये लिख के ले लो तुम अभी। टॉपिक क्या है, टॉपिक है इथेनॉल एंड Carboxylic एसिड। नाम सुनते ही आपके दिमाग में जरूर क्लिक कर गया होगा, लेकिन अगर आपका ये टॉपिक अच्छे तरीके से तैयार होगा तब तो भाई नाम सुनते ही सारी रिएक्शंस दिमाग में आ गई होंगी, क्या क्या हो सकता है। तो इस वीडियो में आपको थ्योरी के साथ साथ मैं पीवाईक्यूज कराने वाला हूँ। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही हो, थोड़ा सा भी तुम्हारे यूजफुल लग रहा हो, तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर दिया करो और एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दिया करो, वो मोटिवेट करता है कि चीज़ें और एनालिसिस के साथ आपको लेके आते रहे। तो टॉपिक अपना क्या है, अल्कोहल्स एंड Carboxylic एसिड, इनकी रिएक्शंस और जो आपकी बेसिस पर बेसिकली रिएक्शंस हो उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अपने पास जो हमारे पास कंपाउंड है वो है इथेनॉल। अब इथेनॉल का अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए कभी-कभी डायरेक्ट आ जाता है, स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दीजिए, पहले तो ऐसे भी आ सकता है भाई। अगर हम इसको नॉर्मली अगर मैं इसका फॉर्मूला लिखूं तो C two H five O H, ये है इसका जनरल फार्मूला। लेकिन अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर क्या होगा इसका, C H three C H two और यहाँ पर एक लग जाएगा ओ एच। नॉमेनक्लेचर से देख लीजिए, ओ एच क्या है, ऑल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है और दो कार्बन है तो इथ, और दो कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो इथेन प्लस ऑल, इथेनॉल हो जाता है। ठीक है, इसका मॉलिक्यूलर वेट वगैरह आप देख लीजिएगा। ये अपना प्रॉपर स्ट्रक्चर हो गया, ये जनरल फार्मूला, ये स्ट्रक्चर हो गया। अब इसकी होमोलोगस सीरीज के बारे में भी आप थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर सकते हो कि इथेनॉल का अगर होमोलोगस सीरीज ड्रॉ करने के लिए आ जाए तो क्या करोगे। तो यहाँ तक तो बात हो गई। अब जनरल प्रॉपर्टीज की बात करें तो इथेनॉल एक कलरलेस लिक्विड है, बेसिकली वाटर की तरह आपको दिखेगा, सूदिंग स्मेल आती है इसकी, ठीक है, फ्लेमेबल है और इसको फ्यूल की तरह भी हम यूज़ कर रहे हैं। एक प्रॉपर्टी यूज़ की बात करें तो अभी हमने देखा कि जो हमारे पेट्रोल्स वगैरह हैं उसमें दस परसेंट तक इथेनॉल अभी यूज़ किया जाता है, बट ये अप टू हंड्रेड परसेंट की तैयारी चल रही है और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर भाई अपना इंफ्रास्ट्रक्चर, अपना देश थोड़ा और आगे बूस्ट करते हुए आगे जाएगा। तो यूजेस के बारे में भी समझ जाओ, हम भाई आप समझते हैं सबसे ज़रूरी चीज़।
कि आजकल जो लेते हैं ना पीने के लिए, जो यूज़ करते हैं ड्रिंकिंग के लिए, वो भी इथेनॉल ही होता है, लेकिन प्योर इथेनॉल नहीं पी सकते। Pure ethanol can leads to the lethal, है ना, आपकी डेथ का भी रीज़न बन सकता है। सो प्योर इथेनॉल कोई नहीं पीता, ठीक। तो इथेनॉल कलरलेस लिक्विड है, स्मेल अच्छी आती है, बर्निंग है, फ्लेमेबल है, और दूसरी चीज़ कि भाई as a use used as fuel, fuel की तरह भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है, और एक्सेस में लेने पर आपकी डेथ भी हो सकती है। ये तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात हो गई। अब इसके अगर रिएक्शंस के बेसिस पर थोड़ा आप यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को एक एक करके देख सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें लिखा है मैंने, colourless, pleasant smell, burning taste, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो सॉल्युबल इन वाटर होता है, ऑब्वियसली वाटर में सॉल्युबल होता है, जबकि का, कैसा कंपाउंड, कोवैलेंट कंपाउंड, फिर भी ये किस में डिजॉल्व हो सकता है, पानी में डिजॉल्व हो सकता है। डिजॉल्व नहीं होता तो लोग आज पी नहीं रहते, डाइल्यूट करके ही पीते हैं। Volatile liquid with low boiling point of तीन सौ इक्यावन केल्विन, ठीक है। न्यूट्रल कंपाउंड होता है, ना एसिडिक है ना बेसिक है, ठीक है। OH ग्रुप होने के साथ साथ कभी कभी हमें कंफ्यूजन हो जाता है भैया ये तो सी टू एच फाइव के साथ OH ग्रुप लगा हुआ है और OH ग्रुप जहां लगा होता है वो तो बेस होता है, बट ऐसा नहीं है। अल्कोहल इज न्यूट्रल, ना तो एसिडिक है ना ही बेसिक है। It is also used as medicine such as tincture of iodine में यूज किया जाता है। किसकी तरह यूज किया जाता है इसमें, तो सॉल्वेंट जो टिंचर ऑफ आयोडीन में बेसिकली पोटेशियम आयोडाइड और अपने पास सोडियम आयोडाइड ये सब मिला के बनाया जाता है, तो इसमें जो सॉल्वेंट यूज किया जाता है वो सॉल्वेंट जो होता है वो क्या होता है, हमारा इथेनॉल होता है। मतलब इथेनॉल में आयोडाइड के कंपोनेंट्स को डिजोल्व करके हम एक टिंचर ऑफ आयोडीन बनाते हैं जिसको हम एज एंटीसेप्टिक यूज, ठीक है। कफ सिरप्स में यूज किया जाता है, मैनिटॉनिक्स में जिसको किस तरह से यूज किया जाता है तो सॉल्वेंट की तरह यूज किया जाता है। इसमें सबको मिला, अदर कंपोनेंट्स को मिलाया जाता है, ठीक। Intake of even small quantity of pure ethanol can be lethal, मतलब आपकी डेथ की स्थिति में आप आ सकते हैं, लीथल का मतलब डेथ की स्थिति में आ सकते हैं। Also used as major component of fuel, fuel के भी मेजर कंपोनेंट्स में यूज किया जाता है। ये कुछ इसके यूजेस के बारे में भी जरूर समझिएगा। अब हम केमिकल रिएक्टिविटी के ऊपर आते हैं। हम किसके ऊपर आते हैं, केमिकल रिएक्टिविटी के ऊपर। तो सबसे पहला जो आपकी रिएक्शन पूछी जाती है हर साल, अभी दिखाऊंगा दोस्त, आप विश्वास मानोगे कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ, जो चीज़ें बता रहा हूँ, यही डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलने वाला है और डायरेक्ट आप करने भी वाले हैं, ठीक है। बस साथ में चलते रहिए। हमारे पास क्या रिएक्शन विथ सोडियम, तो सबसे पहले अपने पास इथेनॉल ले लीजिए, C two H five O H, ये हो गया, प्लस हमने क्या कर दिया, सोडियम को ले लिया। अब हमें पता है कि sodium is electron rich metal, basically metal है जो इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, डोनेट करने की टेंडेंसी रखता है। तो नो डाउट ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और किसके पास जाके जुड़ेगा, तो ऑब्वियसली अगर हम इसको देखना चाहें तो इसको अगर हम यहाँ बनाता हूँ मैं, मैं बोलूँगा C H three C H two और ये क्या है तो O और ये H है, ठीक, O और H है। अब H क्या है, H की टेंडेंसी थोड़ी सी मेटेलिक है, मतलब आयनिक कैरेक्टर शो कर सकता है, H और इसके बीच में आयनिक कैरेक्टर हो सकता है। तो सोडियम जब हम रिएक्टिविटी कराएंगे तो सोडियम भैया या तो कार्बन के पास जाएगा नहीं, क्योंकि कार्बन के पास नॉन मेटेलिक टेंडेंसी, लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। तो ये भाग के जाएंगे किसके पास, ऑक्सीजन के पास जाएंगे। अब ऑक्सीजन के पास जाएंगे तो ये वाला ग्रुप तो लेंदियर है, बल्कि ये नहीं रिमूव करेगा, रिमूव कौन कर जाएगा, ये रिमूव हो जाएगा।
तो अगर हम इसको यहाँ पर देखें तो जो हमारा प्रोडक्ट बन के आएगा वो क्या बन के आएगा, सी टू एच फाइव, ये ऐसे ही रहेगा ओ, और जो हाइड्रोजन यहाँ लगा था वो हाइड्रोजन निकल जाएगा, और वो हाइड्रोजन किस फॉर्मेट में निकल जाएगा, तो हाइड्रोजन गैस बन के निकल जाएगा। मतलब हाइड्रोजन की रिप्लेसमेंट हो जानी है, क्योंकि हाइड्रोजन ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस है, दोनों पार्शियल चार्ज कैरी करते हैं। ड्यू टू दैट जब सॉल्यूशन बनेगा तो पार्शियल चार्ज है, यहाँ टेंडेंसी है कि बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, आयनिक बॉन्ड क्रिएट हो सकता है। तो आयनिक बॉन्ड किसके किसके बीच में क्रिएट होगा, सोडियम और ऑक्सीजन के बीच में क्रिएट हो जाएगा। सोडियम पूरी तरीके से ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो यहाँ पर आप पूरे पहले रिएक्शन मैकेनिज्म को भी समझो यहाँ कि हमारे पास अल्कोहल था, टेंडेंसी बॉन्ड ब्रेक होने किसके किसके बीच में, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव का डिफरेंस है, और ड्यू टू दैट ये काम होगा और सोडियम यहाँ अटैक करेगा, हाइड्रोजन क्या हो जाएंगे यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, और हाइड्रोजन गैस रिमूव हुई है तो रिएक्शन को हम डिटेक्ट कर सकते हैं with the sound of burning sound of pop sound, है ना, पॉप बर्निंग साउंड के साथ भी हम इस रिएक्शन को डिटेक्ट कर सकते हैं कि हाइड्रोजन गैस निकली। ठीक है, इसको अच्छे तरीके से रिमेंबर करिएगा कि सोडियम जब भी इथेनॉल से रिएक्ट होगा तो क्या बनेगा, इसको ईथर बोलते हैं बेसिकली, सोडियम ईथर है ये बेसिकली, और यहाँ क्या है आपके हाइड्रोजन गैस निकली। Reaction to give unsaturated hydrocarbon. अब अपने पास क्या है, इथेनॉल है, अपने पास क्या है C two H five O H, अपने पास क्या है दोस्त, इथेनॉल है। चलो इसको स्ट्रक्चर यहाँ ड्रॉ कर देता हूँ, स्ट्रक्चर से ज़्यादा खेल हमें समझ में आने वाला है। यहाँ मैं बोल दे रहा हूँ सी एच थ्री, यहाँ मैं बोल दे रहा हूँ सी एच टू, और यहाँ बोल दे रहा हूँ मैं ओ एच। अब हम एक रिएजेंट का यूज़ करते हैं जिसका नाम रखते हैं एच टू एस ओ फोर, और ये वार्म रिएजेंट होगा बेसिकली। H two S O four ये पानी में हम डाल रहे हैं। इनको अब थोड़ा सा इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ जाइए। ये है डिहाइड्रेटिंग एजेंट। ये क्या है भैया, तो this is dehydrating agent. Dehydrating agent का मतलब भैया अक्षय कुमार कहते हैं अपने को क्या, अपने को पानी निकालना है, तो इनका भी काम वही है। अपने को क्या है, जहां आप यूज़ करोगे वहां मुझे पानी निकालना है, मतलब किसी भी रिएक्शन में डाल दोगे उस रिएक्शन से पानी बाहर आ रहा होगा। ठीक, मतलब सिंपल सी बात, किसी भी चीज़ का पानी अगर निकालना हो, कहीं से भी पानी निकालना है तो भैया क्या डाल दीजिए, एच टू एस ओ फोर को, सल्फ्यूरिक एसिड वो डाल दीजिए। तो अगर पानी कहीं से भी निकल रहा हो तो पानी में क्या होगा, एच टू ओ, मतलब एक ओ एच और एक एच। अगर एच टू ओ को आप देखेंगे ध्यान से तो एच टू ओ क्या है, H two O, H two O ऐसा ग्रुप है ओ एच प्लस एच, ये ग्रुप है कि कहीं से एक एच निकल के आ रहा होगा, कहीं से एक ओ एच निकल के आ रहा होगा। ओ एच साफ साफ दिख रहा है और एच कहाँ से निकलता है, तो एच इनसे निकल जाता है। एच यहाँ से निकलेगा, ओ एच यहाँ से निकलेगा। अब दोनों जगह कार्बन की वैलेंसी अनफुलफिल्ड है तो इन दोनों के बीच में एक और बॉन्ड बन जाएगा, क्योंकि और कोई एलिमेंट्स है नहीं कि वहाँ जोड़ सकें। यहाँ से ओ एच निकल गया, यहाँ से एच निकल गया, जब दो निकल गया, अब इन दोनों कार्बन का एक एक बॉन्ड अभी बचा है, तो वो क्या करेंगे, आपस में ही बॉन्ड बना लेते हैं। तो यहाँ जो बचेगा ये सी एच टू बचेगा और यहाँ पर जो बचेगा वो भी क्या बचेगा, सी एच टू बचेगा। ये एल्कीन बन गया।
ये क्या बन गया, एल्कीन बन गया। ये जबकि सैचुरेटेड था, अब क्या बन गया, अनसैचुरेटेड। सैचुरेटेड था, अब क्या बन गया, अनसैचुरेटेड बन गया। और इस प्रोसेस को कहते हैं डिहाइड्रेशन, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, डिहाइड्रेशन रिएक्शन। डिहाइड्रेशन रिएक्शन भी इसको कहते हैं, जिसमें पानी निकल रहा हो। और डिहाइड्रेटिंग एजेंट कौन है, तो ये है एच टू एस ओ फोर। जब अल्कोहल में हम इसको डालेंगे तो वहाँ से पानी बाहर निकल जाएगा और एक एल्कीन अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मिल जाएगा। क्या इतनी बात आपको क्लियर है? जहां एच टू एस ओ फोर आपने देखा, समझ जाइए कि वहां से रिएक्शन में जो प्रोडक्ट में एक चीज तो फिक्स हो गई कि वो क्या है, वो पानी। एक चीज तो हंड्रेड परसेंट फिक्स हो गई कि वो पानी पानी निकाल रहा। अपने पास अल्कोहल था, अल्कोहल में हमने ये डाल दिया एच टू एस ओ फोर, इसने क्या कर दिया, इस अल्कोहल में से पानी निकाल दिया बाहर। देखो अल्कोहल में से पानी निकाल दिया, खुद नहीं रिएक्ट किया, खुद रिएक्ट नहीं करेगा। ठीक, क्लियर है यहाँ तक। चलिए अगले रिएक्शन की बात करते हैं भाई, कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात कर लेते हैं। इथेनॉल रिएक्शन और इथेनोइक एसिड पर आप आ जाते हैं। इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला अगर आपने याद हो तो ये होता है ऐसा कुछ, C H three C O O H, ठीक, इनका स्ट्रक्चर बनाए तो C H three bond C double bond O और यहाँ पर ओ एच, ठीक है, एक कार्बन दो कार्बन तो इथ हो गया, और कार्बन कार्बन सिंगल इथेन हो गया, और ये C double bond O H group ये ओ एक ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है दोस्त, यहाँ तक एकदम आपकी कोई समस्या नहीं होनी। और इसको एसिटिक एसिड भी बोलते हैं एज वेल। ठीक है, एसिड है, पानी में डालने के बाद H प्लस दे देगा। ठीक, ethanoic acid commonly use known as acetic acid, colourless liquid है, सावर इन टेस्ट मतलब एसिडिक कैरेक्टर को रखता है, हैव स्मेल ऑफ विनेगर की तरह महक, विनेगर आप यूज करते हैं घर में खाने। फाइव टू एट परसेंट अगर हम पानी में एसिटिक एसिड को डालें, पानी पूरा बाकी का 92 परसेंट हो या 95 परसेंट हो, वेरी कर सकता है, और उसमें से पाँच परसेंट आप सॉल्यूशन का क्या डाल दीजिए एसिटिक एसिड, तो यही क्या कहलाता है, विनेगर कहलाता है। प्योर एसिटिक एसिड नहीं होता, पाँच से आठ परसेंट ही, और जिसको हम यूज़ करते हैं preservative as in a pickles, ठीक है, प्रिजर्वेटिव्स की तरफ अच्छे लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर करने के लिए। मेल्टिंग पॉइंट इज 290 केल्विन। 290 केल्विन का मतलब समझ रहे हैं कि आपके पास कितना है भैया, सत्रह, हाँ सत्रह डिग्री से कितना है, सत्रह डिग्री सेल्सियस इनका मेल्टिंग पॉइंट, और ये फ्रीजिंग पॉइंट भी होगा इनका, मतलब सत्रह से नीचे आओगे, सोलह डिग्री पर ये फ्रीज हो चुके होंगे, मतलब सॉलिड के फॉर्म में आ गए। दस पे और, तो अगर आप नॉर्मली इस इस टाइम के अगर टेम्परेचर की बात करें तो कभी पंद्रह, कभी दस, कभी चौदह, कुछ भी हो सकता है टेम्परेचर। तो अगर कभी अगर चौदह डिग्री टेम्परेचर है अपना और हम एसिटिक एसिड को बाहर निकालें तो क्या वो सॉलिड का फॉर्म नहीं ले लेगा? बिल्कुल ले लेगा। क्या वो सॉलिड का फॉर्म नहीं ले लेगा? ले लेगा। इट मीन्स हम बोल सकते हैं कि वो सॉलिडिफाई हो जाएगा, सॉलिड के फॉर्म में, आइस के फॉर्म में हमें दिखेगा, ग्लेशियल के फॉर्म में दिखेगा, इसीलिए इसको ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी कहते हैं। Hence pure ethanoic acetic acid is freezed, कब फ्रीज हो जाता है? Below 70 degree Celsius, it forms colourless ice like solid, it is called as glacial acetic acid. क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका फ्रीजिंग पॉइंट बहुत कम है और जब उससे बिलो टेम्परेचर पर इसको आप बाहर निकालेंगे तो it will be in form of solid, जो कि एक आइस का फॉर्म लेगा जिसको हम ग्लेशियल बोल सकते हैं, ग्लेशियल एसिटिक एसिड।
चलिए, carboxylic acid are weaker acid, और हम जानते हैं कि जितनी भी ऑर्गेनिक एसिड होती हैं वो वीकर्स होती हैं, जितनी भी ऑर्गेनिक एसिड्स होती हैं वो क्या होती हैं, वीकर एसिड्स होती हैं। आयनाइज्ड इन वाटर, कोई बात नहीं, हम तो थोड़ा सा रुक जाइए करेक्ट करने, कभी कभी हो जाता है चीज़ें अनप्रेडिक्टेबल, ठीक है। आयनाइज्ड इन वाटर, और आयनाइज जब पानी में आयनाइज होती हैं तो क्या बनती हैं, C H three C O O minus, और यहाँ पर क्या बन जाता है तो एच का प्लस बन जाता है। ये एनायनिक पार्ट, ये कैटायनिक पार्ट, हर हर एसिड के पास दो पार्ट होता है, एक एनायनिक एक कैटायनिक, ठीक है। ये हो गई उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब रिएक्शन की बात, अगर हम अल्कोहल और Carboxylic एसिड को पानी में मिलाते हैं तो यही रिएक्शन हमारे बहुत ही ईस्टर, जिसको क्या बोलते हैं ईस्टर, जो प्रोडक्ट बन के आएगा उसको क्या बोलेंगे ईस्टर, और यही रिएक्शन कहलाती है ईस्टरीफिकेशन। जब अल्कोहल प्लस Carboxylic एसिड को हैं तो हमारा प्रोडक्ट बन के आता है वो ईस्टर्स बन के आता है, और इसी पूरी रिएक्शन का जो नाम रखते हैं ईस्टरीफिकेशन। और ये बहुत अच्छा स्मेलिंग होता है, स्मेल स्मेल्स गुड, बहुत अच्छा महकता है। हम इसी से समझ सकते हैं जब भी कोई रिएक्शन हो रही है और बहुत अच्छी स्मेल आ रही हो, वहाँ सूदिंग स्मेल आ रही है, खुशबू आ रही है, जैसे आप सोप अपने घर पे सूंघते हो या डिटर्जेंट सूंघो, देखो अच्छी स्मेल आएगी, या परफ्यूम सूंघो अच्छी स्मेल आती है, जो फ्लेवरिंग एजेंट की तरह जो आप यूज़ करते हो वो ईस्टर्स ही होते हैं, वो ईस्टर्स ही होते हैं जो अच्छे फ्लेवर देते हैं, अच्छी महक देते हैं, वो ईस्टर्स ही होते हैं। तो कभी भी जब प्रोडक्ट बन रहा हो, जो भी हमारा प्रोडक्ट बन रहा हो, वो अगर अच्छा स्मेल कर रहा हो, अच्छा महक रहा हो, तो वो समझ जाएगा कि वो क्या है, ईस्टर्स ही है। तो हम इससे भी समझ सकते हैं, कहीं पर भी अगर गुड स्मेलिंग एजेंट बोला जा रहा हो, गुड स्मेलिंग कंपाउंड बोला जा रहा हो, तो वो ईस्टर्स ही है। और इसी रिएक्शन को हम कहते हैं ईस्टरीफिकेशन। इसी रिएक्शन को क्या कहते हैं, ईस्टरीफिकेशन कहते हैं, ठीक। अब ईस्टर्स कैसे पहचानोगे, जब भैया सी डबल बॉन्ड ओ और ओ, ये तो भैया चलिए यहाँ तक तो हो गया अपना Carboxylic एसिड वाला ग्रुप, इधर हाइड्रोजन जोड़ देते हैं, लेकिन इधर भी कार्बन की चेन हो, इस ऑक्सीजन की इधर भी कार्बन की चेन हो, और इस कार्बन से तो जुड़ी कार्बन की चेन हो ही। जब ऐसा ग्रुप हो कि सी डबल बॉन्ड ओ ओ और इस ऑक्सीजन से भी कार्बन की इधर लंबी से चेन जुड़ी हो और इधर कार्बन से भी खूब लंबी चेन जुड़ी, ये ग्रुप ये ग्रुप पूरा का पूरा क्या कहलाएगा, ईस्टर्स कहलाएगा, ठीक है। ये क्या ग्रुप कहलाएगा, ईस्टर्स कहलाएगा, ठीक है। आ जाइए रिएक्शन के ऊपर, इसी रिएक्शन को करने की कोशिश करते हैं। लेट सपोज अपने पास क्या है, अल्कोहल, और कौन सा अल्कोहल, तो चलिए हम इथेनॉल ही ले लेते हैं। C two H five O H है अपने पास, plus C H three C O O H है अपने पास, ठीक। जब हम इनको रिएक्शन में करा रहे हैं, क्या रिएक्शन करवा रहे हैं, तो इस रिएक्शन में क्या होने वाला है, देखिए ध्यान से। ये क्या है भैया अपना, ये क्या है अपने पास, सिंपल सा अल्कोहल है। ये क्या अपने पास, एसिटिक एसिड। जब इनकी रिएक्शन होती है तो जो सबसे ज़रूरी बात है कि पहले क्या निकलता है, तो एच टू ओ निकलता है। मैं मतलब यहाँ पर वार्म।
S two S O four भी डालना पड़ेगा, S two S O four भी डालना पड़ेगा, जो इस रिएक्शन को कराने के लिए काम हेल्प करेगा, ये खुद पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो यहाँ से आपकी H प्लस निकल जाती है, यहाँ से क्या निकल जाती है आपकी H प्लस, और यहाँ से क्या निकल जाती है आपकी OH माइनस। अल्कोहल से H प्लस, एसिड से OH माइनस, ठीक। ये दोनों रिएक्ट करके क्या बनाएंगे, ये दोनों रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करके अपना, अब जो बचा वो क्या बचा, तो यहाँ बोल सकते हैं C S three C double bond O, और यहाँ क्या बचा तो O, और इधर क्या बचेगा तो सी एच फाइव बचेगा। देखो ध्यान से, अगर हम यहाँ से H निकाल दें तो ये बचेगा क्या, C two H five O ये बचेगा। और यहाँ से अगर देखेंगे तो क्या बचेगा, यहाँ से बचेगा C S three C double bond, और इधर वाली साइड ओ एच निकल गई है तो ये बची है। तो देखो ये बचा यहाँ इस तरीके से, ये ऑक्सीजन से बॉन्ड जोड़ा था, H निकल गया, तो ये वाला बॉन्ड जाके कहाँ कनेक्ट हो जाएगा, बस इसी ग्रुप को उधर पलटा के मैंने। और यहाँ पर देखें C डबल बॉन्ड O, O की तरफ एक कार्बन की चेन, इधर भी कार्बन की चेन, नो डाउट ये क्या है तो ये है ईस्टर, ये नो डाउट क्या है तो ईस्टर है। और इसका नामकरण लिखना है तो इसको as it is alkyl group की तरह ट्रीट करिए, तो ये क्या है इथाइल, इथाइल, और ये भी क्या है इथ है, और सिंगल सिंगल बॉन्ड है इथेन। और जो ईस्टर की वजह से नाम आता है वो आता है ओ ए, ईस्टर की वजह से जो नाम आता है सफिक्स आता है वो क्या आता है इथेनोएट। ये हो गई पूरी। और आई यू पी ए सी के ऊपर मैंने नामकरण अपना पढ़ाया हुआ, आई यू पी ए सी नेमिंग कराई हुई है, तो आप उसको एक वो भी जाके वीडियो देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो यहाँ पर देखिए क्या है भाई, esters are sweet smelling substance, अच्छा महकते हैं, कहीं भी फॉर्मेशन हो रहा हो जहाँ पर sweet smelling. These are used in the perfumes making and used as a flavouring agent. अच्छा महकते हैं भाई और फ्लेवर अच्छा देंगे, महकेंगे अच्छा, प्रोडक्ट को अच्छा स्मेल कराएंगे, और परफ्यूम्स में यूज़ कर सकते हैं क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट तरीके के, एक तो नंबर ऑफ कार्बन पर डिपेंड करती है स्मेल के ऊपर। तो यहाँ पर रिएक्शन की कंडीशन को ध्यान रखिएगा। जब ये क्या है अपने पास अल्कोहल है, क्या है अल्कोहल है, दो ही कार्बन की, मैंने एक जनरल लिया, कुछ भी ले सकता हूँ अल्कोहल। यहाँ पर क्या है तो ये है कार्बोक्सिलिक एसिड, हम यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड और भी लम, लंबी ले सकते हैं, बट हमारे पास जो सिंपल था वो क्या था कार्बोक्सिलिक एसिड में एसिटिक एसिड। तो यहाँ जो प्रोडक्ट बना है वो क्या बना है, ईस्टर बना है, और प्लस क्या बना है तो वाटर बन गया, ठीक, वाटर बन। तो दो चीज़ें अपने दिमाग में इस रिएक्शन को रखनी है। चलिए फटाफट से चलते हैं ईस्टर विथ बेस। अगर हम ईस्टर की रिएक्शन बेस की तरह कराते हैं तो लेट सपोज अपने पास एक ईस्टर यही हम बना लेते हैं जो भी हमने पढ़ा फाइव। अगर इसको बेस में डाल देते हैं, NaOH के अंदर डाल देते हैं, जैसे आप NaOH के अंदर डालेंगे, ठीक, जैसे ही आप NaOH के डालेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पर C two H five O H इधर ग्रुप बन जाएगा, OH group यहाँ बन जाएगा plus C H three C double bond O और O और यहाँ चला। देखो यहाँ से Na निकलेगा, Na प्लस ये अटैक करेगा ऑक्सीजन के ऊपर, क्योंकि हमेशा देखो ये क्या है भैया, मेटल है, और मेटल की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की, और ऑक्सीजन इज इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, तो ये भाग के जाएगा इनके पास और फटाक से इनको बाहर निकाल देगा, खुद जुड़ जाएगा। ठीक है, इतना दिमाग में रखना कि हमेशा क्या होगा, तो जब भी ऐसी रिएक्शन हो रही होगी, सोडियम जब भी बेस हमारा बेसिकली क्या है, ये ईस्टर है, ईस्टर है, और यहाँ पर हमने अगर बेस डाला है, ठीक, तो यहाँ जो बनेगा वो क्या बनेगा, सोडियम इथॉक्साइड बन जाएगा। ठीक, सोडियम इथॉक्साइड मतलब सोडियम सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक। ये क्या है, तो इसको हम बोल सकते हैं कि sodium salt of carboxylic acid. Carboxylic acid मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड में से H प्लस हटाइए, वहाँ Na लगा दीजिए बेस वाला, जो प्रोडक्ट बनता है वही क्या बनता है, वो बनता है सॉल्ट। तो ये सॉल्ट है basically sodium salt of carboxylic acid. ठीक है, तो इस रिएक्शन को भी ध्यान रखना अच्छे तरीके से आपने। आगे बढ़ते हैं हम लोग, reaction with base. Reaction with base तो हमने ये तो हो ही गया, चलिए आगे बढ़ते हैं। रिएक्शन विथ कार्बोनेट, अगर मान लीजिए अपने पास किसका रिएक्शन, यहाँ पर बात हो रही है एसिटिक एसिड का, ठीक, किसकी बात हो रही है, एसिटिक एसिड का, आई थिंक ये भी बात हो रही है एसिटिक एसिड। अब ये किसकी बात हो रही है, एसिटिक एसिड। अगर हम एसिटिक एसिड का रिएक्शन कराते हैं बेस के साथ तब क्या, ठीक है, अपने पास है C H three O O H plus अपने पास क्या एन ए ओ एच। अगर किसी ने बच्चे ने पहला चैप्टर पढ़ा होगा तो this is what, this is दूसरा चैप्टर एसिड, और ये क्या है तो बेस, और एसिड बेस की रिएक्शन हमेशा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन देती है, मतलब ये पानी यहाँ पर बाहर निकलेगा प्लस सॉल्ट बनने वाला है, तो सॉल्ट क्या बनेगा, वहाँ से एसिड से H प्लस हटा दीजिए, सी ओ एच हट गया वहाँ से, और बेस से H प्लस वाला प्लस वाला कैरेक्टर ला के रख दीजिए, तो ये सोडियम सॉल्ट हो गया, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक। यहाँ से क्या निकलेगा तो यहाँ से H प्लस निकलेगा, यहाँ से क्या निकलेगा तो OH माइनस निकलेगा, because it is base, it is acid. अगर यहाँ से निकाल दें तो हमें क्या बनेगा, C H three C O minus बच जाएगा, यहाँ क्या बचेगा तो यहाँ Na प्लस बच जाएगा, दोनों जुड़ जाएंगे आके, दोनों जुड़ के क्या बना देंगे वाला salt, sodium salt of carboxylic. तो एसिड प्लस बेस वाली रिएक्शन। यहाँ पर अगर कार्बोनेट के साथ, तो हम हमें अगर जनरल रिएक्शन याद हो ना दूसरे चैप्टर से, एसिड प्लस मेटल कार्बोनेट हो या फिर मेटल का बाइकार्बोनेट हो, बाइकार्बोनेट, ये दोनों चीज़ें याद हो। अगर ये रिएक्शन की फॉर्मेट याद होगी तुम्हें प्रॉब्लम नहीं होनी। यहाँ पर नो डाउट एक सॉल्ट बनता था प्लस सी ओ टू गैस निकलती थी प्लस एच टू की फॉर्मेशन होती। ये तीन चीज़ें जनरल रिएक्शन याद होनी चाहिए। ये जब एसिड बेस तुम पढ़ रहे हो तो इतनी सीरियसनेस के साथ पढ़ो कि पूरे रिएक्शन की जनरल फॉर्मेट तुम्हें याद हो हर रिएक्शन की। जैसे अगर मेटल को एसिड में डाल दिया तो एच टू गैस निकलेगी, सॉल्ट बनेगा। मेटल प्लस बेस डालोगे तब भी यही होने वाला है, और एसिड प्लस बेस कराओगे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी। ये बेसिक रिएक्शंस आपको याद होनी चाहिए। तो जब यहाँ करेंगे तो एसिड के साथ तो अपने पास कोई भी एसिड हो भैया, यहाँ पर C H three C O O H ये भी एसिड ही है, प्लस मान लो N A two C O three हमने यहाँ पर डाल दिया, ठीक। तो यहाँ से क्या बनने वाला है, यहाँ से बनेगा हमेशा C H three C O O N A बन जाएगा, प्लस सी ओ टू अपना बाहर निकलेगा, प्लस अपने यही रिएक्शन होने वाली है। बात खत्म, बात खत्म, ठीक। भाई सोडियम को यहाँ से निकालिए, यहाँ से हाइड्रोजन को निकाल दीजिए, बन गया। आगे बढ़ते हैं और अब आ जाते हैं हम लोग पी वाई क्यूज के ऊपर। But before that alcohol with metal हमने नहीं, S three H two O H plus O H, ये आपने बताना है क्या होगी, ठीक, क्या होगी रिएक्शन, ये आपने बताना है। बढ़िया से आपको मैं एक कंफ्यूजिंग सवाल दे रहा हूँ, इसको एक बार ट्राई करके बताइएगा, what will be product, comment आपने कर। चलिए आ जाते हैं फटाफट से। अब हम लोग देखो, मैं कुछ नहीं कराऊंगा, मैं कुछ नहीं कराने वाला हूँ, बस आपको क्या करना है अब यहाँ पर रिएक्शन को पढ़नी है, समझनी है, बताना है कि हमने पढ़ा या नहीं पढ़ा। A saturated organic compound belong to the homoseries of alcohol, मतलब वो है तो अल्कोहल है, क्या वो अल्कोहल है। ऑन हीटिंग ए, जब हम किसको हीट कर रहे हैं, ए को हीट कर रहे हैं with concentrated sulphuric acid, warm sulphuric acid जब हम डाल रहे हैं, it forms an unsaturated compound with molecular formula of अट्ठाईस यू. अभी हमने पढ़ा कि अगर अल्कोहल को हम अल्कोहल में अगर एच टू एस ओ फोर डालेंगे तो वो क्या बनाएगा, वो पानी निकाल देगा, एक जगह से ओ एच, एक जगह से एच, और H और OH निकल गया तो दोनों के बीच में कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आ जाता है, डबल बॉन्ड आ जाता है। तो मान लो एल्कीन अगर मिनिमम कितने कार्बन की एल्कीन बनती है, दो, तो C H two double bond C H two यही होगा मिनिमम एल्कीन, पहला एल्कीन जो सबसे बन सकता है। तो अगर इसका मॉलिक्यूलर वेट देखें तो कार्बन का दो कार्बन है तो बारह दूना के चौबीस और चार है तो चौबीस चार अट्ठाईस, मतलब एग्जैक्ट यही वाली एल्कीन की बात हो रही है। तो इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो कितना, अट्ठाईस यू, कितना भैया मॉलिक्यूलर वेट कितना है वो अट्ठाईस यू, मतलब जो एल्कीन बन रहा है और जो अल्कोहल रहा होगा वो कितना रहा होगा, वो रहा होगा ये C H three H two और ये ओ एच। इसमें हमने क्या डाल दिया, इसमें डाल दिया हमने एच टू एस ओ फोर, कौन सा, वो भी वार्म, वार्म कितने पर, चार सौ तिरालीस डिग्री सेल्सियस केल्विन पर, ठीक, एक सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस। क्लियर है यहाँ तक एकदम बात क्लियर। हमने पास कंपाउंड क्या था, तो कंपाउंड ए ये था, और जो बन के आया कंपाउंड बी, वो कंपाउंड बी क्या था, तो ये एल्कीन था, ये कंपाउंड बी। देखो रिएक्शन कितनी सिंपल हो गई, अल्कोहल को एच टू एस ओ फोर डाल दिया, आपने ये समझना जब ये डाल दिया तो नो डाउट पानी निकलेगा, और अल्कोहल में से पानी निकालना तो अल्कोहल के एक जगह ओ एच है, एक जगह एच निकाल दोगे डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ से ओ एच निकलेगा, यहाँ से एच निकलेगा, दोनों के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक। The compound B on addition of one mole of hydrogen, अच्छा ये रिएक्शन मैंने आई थिंक नहीं बताई है बट यहाँ बता दे रहा हूँ।
जब हम यहाँ हाइड्रोजन को डालते हैं in presence of any catalyst nickel, जो कि इसको एब्जॉर्ब करता है खुद के सरफेस के ऊपर, और जब हम हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन डाल रहे हैं, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाएगा, इसी रिएक्शन को कहते हैं हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन। कि जब अनसैचुरेटेड कंपाउंड को जब सैचुरेटेड कंपाउंड में बदलना हो, अनसैचुरेटेड कंपाउंड का conversion saturated compound called hydrogenation. और ये कैसे होती है? हाइड्रोजन को ऐड करके। देखो डबल बॉन्ड एल्कीन कब बनता है? जब हाइड्रोजन को एल्केन से निकाले। एल्केन था अगर अपने पास, जैसे अगर मान लेते हैं यहाँ पर, एक मान लेता हूँ अपने पास, मान लेता हूँ मेरे पास एक एल्केन था सी एच थ्री और यहाँ पर क्या था सी एच। अब मैंने यहाँ से एक हाइड्रोजन निकाल लिया, एक हाइड्रोजन यहाँ से निकाल लिया, तो ये क्या बनेगा? ये बनेगा C H two double bond C H two, लेकिन अभी कार्बन की वैलेंसी फुलफिल नहीं है, तो इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। और हमने निकाला क्या है? तो दो हाइड्रोजन को निकाला है। मतलब यही रिवर्स प्रोसेस भी हो सकती है कि अगर दो हाइड्रोजन को ऐड कर दे तो ये क्या बन जा रहा है? एल्केन बन जाएगा। तो जब भी एल्कीन से, जब भी हमें एल्कीन से या एल्काइन से, एल्काइन से अल्केन बनाना होगा, अल्केन बनाना होगा, तो नो डाउट हमें क्या करना होगा, उसमें हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन मतलब हाइड्रोजन का एडिशन करना पड़ेगा। जब भी अनसैचुरेटेड कंपाउंड का कन्वर्जन, अनसैचुरेटेड कंपाउंड का कन्वर्जन डायरेक्ट हो रहा हो किसमें? सैचुरेटेड कंपाउंड, किसमें? सैचुरेटेड कंपाउंड में, कंपाउंड में, तब ये रिएक्शन क्या कहलाएगी? तब ये रिएक्शन कहलाएगी दोस्त मेरे हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन, याद रखिएगा। तब ये क्या कहलाती है? हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन, हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन। और ये कब होगी? निकल के प्रेजेंस में या प्लेटिनम के प्रेजेंस में या पैलेडियम के प्रेजेंस में, जब हाइड्रोजन को हम क्या पास कराएं, इस कंपाउंड से हाइड्रोजन को पास करा दीजिए, किसके प्रेजेंस में? निकल या प्लेटिनम के प्रेजेंस में हाइड्रोजन जाके जहां जहां एक हाइड्रोजन, देखो अनसैचुरेटेड कंपाउंड है, एच टू अगर दिया तुमने, दो हाइड्रोजन था, एक यहाँ भाग के जाएगा, एक यहाँ भाग के जाएगा, ये वाला बॉन्ड खत्म, एक बॉन्ड खत्म हो जाएगा, जैसे अनसैचुरेशन खत्म बॉन्ड बना। ठीक है, चलिए आ जाते हैं फटाफट से यहाँ पर रिएक्शन पर जो हम अभी पढ़ रहे थे बेसिकली यहाँ पर। तो जब हम ये पास कराएंगे तो ये क्या बना लेगा? सी एच थ्री बना लेगा, और ये भी क्या बना लेगा? सी एच थ्री बना लेगा। ये बन गया अपना कंपाउंड नंबर सी बन गया। ठीक, ए भी हो गया, बी भी हो गया और सी भी। Identify A and B and C, हमारा first part is completed. Write the chemical equation showing the conversion A into B, ये भी कंप्लीटेड हमने कर लिया वहां पर। What happens when computer C combustion, C को अगर हम कंबशन में लेके जाएंगे तो नो डाउट वो कार्बन डाइऑक्साइड, अगर इसका कंबशन आप कराते हो प्लस ओ टू के साथ अगर रिएक्शन आप कराते हैं तो ये हमेशा C O two plus H two O के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा। और अनसैचुरेटेड कंपाउंड है, ठीक, सॉरी हाँ अनसैचुरेटेड कंपाउंड, सैचुरेटेड कंपाउंड, ठीक, ये बन गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, तीनों पार्ट हो गए। और ये पाँच मार्क्स में आया है दोस्त, कितने में आया है? पाँच मार्क्स में आया। देखो जितना मैंने रिएक्शन करा है उससे बाहर नहीं है, एक भी बाहर नहीं है। तो state one industrial use of hydrogenation reaction, हम बोल सकते हैं कि वेजिटेबल घी को वेजिटेबल ऑयल में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, ठीक, मतलब अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स को सैचुरेटेड फैटी ऑयल्स में कन्वर्ट करने का, ठीक है। ये पढ़ लेना, एनसीईआरटी में आपको मिल जाएगा। Name the product formed when the compound A react with the sodium. अब कंपाउंड ए को अगर रिएक्ट कराएंगे सोडियम के साथ, अपने पास कंपाउंड ए क्या था, C H three H two O H ये था, इसको अगर हम सोडियम के साथ रिएक्शन कराएंगे तो नो डाउट क्या बनता है यहाँ, C H three C H two O और एन ए बन जाता है, प्लस कौन सी गैस निकल जाती है, तो हाइड्रोजन गैस निकल जाती है। ये आपने याद रखना, ये सबसे पहली रिएक्शन ही आज के लेक्चर में मैंने कराई है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं और सवालात कुछ करते हैं। यहाँ देखिए, acid X and alcohol Y, no doubt carboxylic acid होगा। React in the presence of catalyst to form sweet smelling substance, मतलब क्या बना रहा है, ईस्टर बना रहा, और वो क्या है, जेड है। एक्स एंड वाई जेड आपने लिखना है। Equation, write the chemical equation for the involve in the name, ठीक। The substance Z on treating with this produces back the alcohol Y and sodium ethanoate. Chemical equation for this हमें नहीं पता, हमें सिंपल सी अब समझो बात। एसिड कौन सा होगा, Carboxylic एसिड। अल्कोहल कौन सा होगा, कोई भी ले सकते हैं। हमने पास जो सिलेबस में क्या है, अपने पास इथेनॉल है प्लस Carboxylic एसिड। भैया जो एक्स होगा वो क्या होगा, sorry acetic acid, C H three C O O H होगा, और वाई जो होगा वो क्या होगा, C two H five O H होगा। यही हमारे सिलेबस में, तो हमें इन्हीं के ऊपर भागना है। और जब ये दोनों रिएक्ट करेंगे, ये जब ये दोनों रिएक्ट करेंगे C H three C O O H plus C two H five O H, इसके प्रेजेंस में एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में रिएक्ट कराना है, तो यहाँ से क्या निकलेगा, एक पानी निकल जाएगा, वो तो क्लियर कट बात है, बट बनेगा क्या, तो C H three C double bond O और ओ सी टू एच फाइव बन जाएगा, ठीक, इथाइल इथेनोएट। तो ये कंपाउंड एक्स हो गया, ये क्या हो गया कंपाउंड, ये कंपाउंड हो गया जेड। तो हमारे पास क्या क्या आ गया, देखो एक्स वाई एंड जेड यहाँ तक कंप्लीट हो गया। Write the chemical equation for the reaction, name involvement. हम इस रिएक्शन का नाम बता सकते हैं ईस्टरिफिकेशन। जो रिएक्शन का नाम है वो क्या है, ईस्टरिफिकेशन, ईस्टरिफिकेशन। और ये नाम हम डायरेक्ट कैसे जान सकते थे, यहाँ पर देखो sweet smelling substance, sweet smelling substance मतलब जो इन दोनों के रिएक्शन से प्रोडक्ट जेड आ रहा था वो स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस मतलब ईस्टर है, मतलब ईस्टरिफिकेशन रिएक्शन, ठीक।
चलिए हाँ, अब बोला जा रहा है कि Z on treating with sodium hydroxide, जब हम बेस से रिएक्ट कराएंगे तो बैक हो जाएगा। तो नो डाउट इनको हम जब NaOH से इनका रिएक्शन कराते हैं तो ये क्या बना देता है, ये बना देगा C S three C double bond O O और यहाँ Na बन जाता है plus C two H five O H बन जाता है। कभी कभी इसको आप रिवर्स एस्टरीफिकेशन समझते हैं, बट ये रिवर्स एस्टरीफिकेशन नहीं है क्योंकि अल्कोहल तो बाहर आ गया। देखो ये दोनों मिले थे तो ये बना था, इसमें हमने कुछ डाल दिया तो अल्कोहल बाहर आ गया, लेकिन क्या ये Carboxylic एसिड है? नहीं है। तो that's why ये रिवर्स एस्टरीफिकेशन भी नहीं है, इसके पीछे मत परेशान, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है। चलिए यहाँ पर हो गया सोडियम इथेनोएट, सोडियम इथेनोएट बन गया ऊपर। Write the chemical equation for the reaction involve name in justification for the, यहाँ पर बात खत्म हो गई, यहाँ तक सॉल्व हो गया। और ये भी कितने मार्क्स में आया है, तो ये भी पाँच मार्क्स में आया हुआ है। कितने में आया है? पाँच मार्क्स। देख लो रिएक्शन जो अभी तुमने पढ़ा, यही रिएक्शन हर बार आई हुई है, तुम्हें करना कुछ नहीं है, बस पूरा वीडियो देखो, सॉल्व करो और समझो, ठीक है। जितना जब अगर ये तुम कर लेते हो तो तुम्हारा पाँच नंबर कहीं गया नहीं है, वो एकदम हंड्रेड परसेंट कन्फर्म, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। What happens when a small piece of sodium is dropped in the ethanol? अगर अपने पास रिएक्शन है C two H five O H, अगर इसमें एक छोटा सा टुकड़ा सोडियम का हमने डाल दिया तो ये क्या बनेगा, हमें पता है C two H five O N A ether बना लेगा, प्लस यहाँ पर क्या निकल, हाइड्रोजन गैस निकल। क्या ये बात आपने समझ में आ गई? राइट द इक्वेशन, पहला पार्ट खत्म। वाई ग्लेशियल एसिड, क्योंकि जब बिलो 17 डिग्री, बिलो 17 डिग्री, क्योंकि फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है उसका 17 डिग्री सेल्सियस, अगर उससे नीचे है तो वो ऑब्वियसली सॉलिड फॉर्म में होगा। So that's why in normal winter temperature ये ग्लेशियल फॉर्म का। One happens when ethanol is heated, जब हम C two H five O H को किससे हीट कर रहे हैं, H two S O four, मतलब warm H two S O four डाल दें, कितने डिग्री पर, चार सौ तिरालीस या फिर एक सत्तर डिग्री सेल्सियस, केल्विन है ये, टेम्परेचर की यूनिट सेम है। तो हमें पता है इनका काम क्या है, ये है डिहाइड्रेटिंग एजेंट, ठीक। ये क्या करेंगे, पानी को बाहर निकाल देंगे, निकाल दीजिए। पानी निकालने का तरीका, एक जगह से OH निकाल लीजिए, ये OH एक जगह से H निकाल लीजिए, तो ये क्या बन जाएगा, तो ये C H two double bond C H two बन जाएगा। इतनी सी कहानी। देखो अगर इसको बनाओ तो ऐसा है ना कुछ C H three H two और OH, इस वाले कार्बन से OH निकल गया, इस वाले कार्बन से H निकल गया, पानी बन गया। अब दोनों के बीच में डबल बॉन्ड आ जाएगा। बोलो, write an equation to show the saponification. और ये सपोनिफिकेशन वाली रिएक्शन है कौन सी दोस्त, ये स्टरीफिकेशन वाली जो रिएक्शन आपने पढ़ी है इसे ही हम बोल सकते हैं सपोनिफिकेशन, क्योंकि यही जो ईस्टर बन रहा है इसे ये हम सोप के बनाने में जो ईस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन उसको हम सपोनिफिकेशन भी प्रोसेस को बोलते हैं, उसे ही प्रोसेस ऑफ सपोनिफिकेशन बोलते हैं, क्योंकि जो ईस्टर बनता है हम ईस्टर का यूज करते हैं in making of, in formation of soap. Clear? तो ये आपने ये वाली भी लिख देना है। आप इसी एसिड का किसी भी Carboxylic एसिड के साथ, एसिटिक एसिड के साथ ही करा लीजिए, बना दीजिए। बस वहाँ फर्क ये होता है कि लॉन्ग फैटी Carboxylic एसिड्स को हम चूज, ठीक है। अब अपने पास एक और रिएक्शन आ गई, आई थिंक ये मैंने नहीं बताया तो आई थिंक ये भी बताना। A neutral organic compound X, molecular formula C two six, on heating with reacting with this. इसका ये रिएक्शन पहले मैं बता देता हूँ। देखो जब अपने पास अल्कोहल है, मान लो अपने पास क्या C two H five O H, अगर इसके अंदर हम दो चीज़ें डालते हैं, एक डालते हैं अल्कलाइन, अल्कलाइन के एम एन ओ, या तो ये डालें या तो हम डालते हैं एसिडिफाइड, मतलब एसिडिक मीडियम में के टू आर टू, या तो ये डालें। अब ये दोनों का काम क्या है, तो ये दोनों जो है अपने पास, ये दोनों क्या है, तो ये दोनों है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये दोनों क्या है, तो ये दोनों है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का सिंपल सा काम क्या है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन को परफॉर्म करना, कि कहीं भी अगर किसी भी सॉल्यूशन के अंदर इनको डाल दिया गया तो ये सिर्फ क्या करेंगे, ऑक्सीजन की एडिशन करेंगे। और पहले चैप्टर में ये चीज़ आपने अच्छे से पढ़ी होगी कि कहीं पर भी ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शन हो, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है, तो होना क्या है वहाँ, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होना या तो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हो रहा हो। तो यहाँ पर हम देखें तो ये जो अपने पास अल्कोहल था, ये अल्कोहल किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सी सी ओ ओ इसमें कन्वर्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है, पूरी तरीके से, सॉरी सी एच फाइव। देखो अपने पास, मैं यहाँ इसको ड्रॉ कर देता हूँ तब ज़्यादा समझ में। अपने पास क्या था, सी एच थ्री, यहाँ क्या था सी एच टू, और इससे क्या जुड़ा था, तो ओ एच ग्रुप जुड़ा था। अब होगा क्या, ये वाले दो हाइड्रोजन यहाँ से निकल जाएंगे और वहाँ पर आ जाएगा क्या, ऑक्सीजन। तो C H three C double bond O और ये ओ एच, ये ओ एच पहले भी था अब भी है, लेकिन यहाँ देखें तो इस कार्बन पर ऑक्सीजन का एडिशन हुआ और हाइड्रोजन का साथ ही साथ रिमूवल भी हुआ है, हाइड्रोजन का साथ ही साथ रिमूवल भी हुआ है। तो यहाँ दोनों प्रोसेस हो रही है, addition of, addition of oxygen भी हो रहा है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन भी हो रहा है, और दूसरा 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 removal of, removal of hydrogen भी हो रहा है, और वो हाइड्रोजन गैस बन के निकल जाएगा। क्लियर है क्या? तो इन दोनों रिएजेंट को याद रखना, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, कहीं पर भी डाल दोगे ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन करा देंगे और ये प्रोडक्ट आएगा। तो अगर अब यहाँ रिएक्शन को देखने की कोशिश करें तो अपने पास कोई एक्स है जिसका C two H six, C two H six मतलब अल्कोहल ही होगा basically, C H three C H two और ओ एच। क्या C two H six, C two H six O बन गया? हाँ बन गया, ठीक। हम इसको जब रिएक्ट करा रहे हैं किसके साथ, के टू R two O seven acidified है। ठीक, गिव्स एन ऑर्गेनिक कंपाउंड हमें पता है कि वो क्या देगी, तो C three C double bond O और ओ एच दे देगी। ठीक, क्लियर है क्या? मतलब जो एक्स है, जो एक्स है ये है, और जो वाई है वो क्या है, ये कार्बोक्सिलिक एसिटिक एसिड। ठीक, एक्स रिएक्ट विथ वाई, और एक्स और वाई को अगर रिएक्ट कराएंगे तो हमें पता है जो बन के आता है वो क्या बन के आता है, ईस्टर बन के आता है। जो बन के आता है वो क्या बन के आता है, ईस्टर। अगर इनका रिएक्शन हम एक्स के साथ कराएं, जो कि है अपने पास H three H two O H, अगर इन दोनों का रिएक्शन हम करा रहे हैं तो नो डाउट ईस्टर बनेगा, और वो ईस्टर क्या होगा, सी एच थ्री और C double bond O O, यहाँ सी प्लस का एच टू ओ, क्यों हमने यहाँ क्या डाल रखा है, तो H two S O four को डाल रखा है। क्लियर है क्या? बस ये रिएक्शन पूरी बन रही है, कुछ नहीं करना है, प्रोसेस के साथ चलो। तो ये क्या हो जाएगा अपना जेड हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, देखो अपने पास अल्कोहल था, इसमें हमने डाला तो ये ऑक्सीडाइज करा के कार्बोक्सिलिक एसिड। अब बोला गया कि ये एक्स और ये वाई को रिएक्ट कराते हैं तो एक प्रोडक्ट बनता है। तो ये Carboxylic एसिड था, ये अल्कोहल था, और किसके प्रेजेंस में, इनके इनके प्रेजेंस का मतलब पानी बाहर निकलेगा। पानी बाहर निकाल लिया हमने, यहाँ से अपना क्या आ गया, एच आ गया, यहाँ से ओ एच आ गया, निकल गया पानी बाहर, बचा क्या, ईस्टर बन गया। एक्स वाई जेड हो गया, केमिकल रिएक्शन लिख लिया हमने। इनका रोल क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहे हैं। ये किसकी तरह काम कर रहे हैं, तो this is working as the dehydrating agent, मतलब वर्क किसकी तरह कर रहा है, रिमूवल ऑफ वाटर के लिए काम कर रहा है। Name the reaction which occurs when Z reacts with alkali. अगर जेड को हम अल्कली के साथ रिएक्ट कराएंगे तो ये रिएक्शन क्या करेगी, नॉट रिवर्स एस्टरिफिकेशन, नहीं ये रिवर्स कर देगी रिएक्शन को, but formation of alcohol basically बोल सकते हैं। अगर हम इसी का रिएक्शन करा देते हैं, क्या है अपने पास, देखो मैं बार बार एक ही रिएक्शन, ये तुम्हें हर क्वेश्चन में दिख रहा होगा। एस थ्री ओ, यहाँ पर क्या है, सी एच फाइव। अगर इसको हम बेस के साथ, अल्कली मतलब क्या है, बेस जो पानी में घुल जाए, अगर इसको यहाँ रिएक्शन कराते हो यहाँ पर क्या बन जाएगा, तो भैया सबसे पहले क्या बन गया, यहाँ पर अल्कोहल बन जाएगा C two H five O H. ये वाला ग्रुप अपना अल्कोहल बना के निकाल लेता है, और जो बचा वो यहाँ पर लिख दो सी डबल बॉन्ड ओ ओ और यहाँ पर एन ए, ये बन गया सोडियम साइड, ठीक, sodium ethanoate, sodium salt of carboxylic acid, और उधर क्या, ठीक है। अब यहाँ आपके सामने एक मैं होमवर्क आपके लिए दे रहा हूँ, मज़ेदार सवाल है, करते जाना, मजा आएगा। तो इथेनॉल का कन्वर्जन इथीन में, इथेनॉल का कन्वर्जन इथीन में, याद है क्या, पानी निकालना है। इथीन का कन्वर्जन इथेन में, हाइड्रोजनेशन रिएक्शन, इथेन का कन्वर्जन क्लोरोइथेन में। ये आपको थोड़ा सा एनसीईआरटी इसके लिए मैं बोलूँगा कि पढ़ ले। रिएक्शन का नाम हम बोलते हैं सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। बेसिकली मैं बता दे रहा हूँ, जब मैं क्लोरीन के प्रेजेंस, क्लोरीन को इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट।
In presence of sunlight, sunlight के प्रेजेंस में करना ना, तो ये एक क्लोरीन जाके कंपाउंड में जुड़ जाता है और एक हाइड्रोजन वहाँ से सब्सटीट्यूट हो जाता है। चलो अभी मैं करा दे रहा हूँ। और इथेनॉल का इथेनोइक एसिड में पढ़ा ही हमने, इथेनोइक का इथाइल इथेनोएट, इथेनोएट में ईस्टर में पढ़ा ही हमने। जो बचा वो क्या बच गया है हमारे पास, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। देख लो उसको भी देख ही लेते, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। ये क्या कहता है भाई, कोई आएगा तो कोई जाएगा। मान लो अपने पास एक क्या है C H three C H three, और ये रिएक्शन हमेशा सैचुरेटेड कंपाउंड। जब इसमें हम क्लोरीन को पास कराएंगे किसके प्रेजेंस में भैया, सनलाइट के प्रेजेंस में। क्लोरीन को पास कराइए बट किसके प्रेजेंस में, सनलाइट के। अब देखो वैसे तो हमारा जो सैचुरेटेड कंपाउंड वो रिएक्टिव नहीं होते हैं, लेकिन कुछ केसेस में रिएक्टिव हो जाते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, एक Cl बाहर आएगा, दो Cl हमने लिया है तो एक Cl यहाँ अटैक करेगा और यहाँ से एक हाइड्रोजन क्या आएगा बाहर। अब ये हाइड्रोजन पेयर कर लेगा इनके साथ, तो जो रिएक्शन बनेगी वो क्या बनेगी, एच थ्री एच टू, एक हाइड्रोजन निकल गया, देखो सी एच थ्री था, यहाँ क्लोरीन जुड़ गया, एक हाइड्रोजन जो निकला था और क्लोरीन मिलके क्या बना लेगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो यही प्रोडक्ट बनता जाता है और इसी रिएक्शन को सब्सटीट्यूशन रिएक्शन भी कहते हैं या क्लोरिनेशन भी कह सकते हैं। हमने क्या किया, क्लोरीन का एडिशन किया, किसके प्रेजेंस में, सनलाइट के प्रेजेंस में। कौन था, सैचुरेटेड कंपाउंड। तो कहीं एक से किसी भी एक कार्बन से हमने एक हाइड्रोजन निकाला, वहां पे क्लोरीन जोड़ दिया, और जो हाइड्रोजन निकाला वो दूसरे क्लोरीन के साथ मिलकर एसिड बना लिया। यही सब्सटीट्यूशन। ठीक है दोस्त, और एक रिएक्शन यहाँ पर है, ये भी आपके लिए होमवर्क है, बढ़िया क्वेश्चन, और जो मैंने कराया उसी से रिलेटेड भी है। ये दो होमवर्क आप करोगे आई थिंक और क्वेश्चन होगा, ये आपके पास और होमवर्क जितना करोगे मैं इसको सॉल्व करवा दूंगा। ठीक है, बस यहाँ तक आपकी कहानी हो गई है ख़त्म। ठीक है, यहाँ तक हो गई पूरी कहानी ख़त्म, और पाँच नंबर के लिए तुम प्रिपेयर हो चुके हो। तो इन होमवर्क तुमसे हो जा रहे हैं, खुद से समझ पा रहे हो, कंपाउंड्स को बना पा रहे हो, रिएक्शन को समझ समझ जाना कि पाँच नंबर तुमने फिक्स कर लिया। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।